क्या आप भी ऐसा चटपटा और टेस्टी अचार बनाना चाहेंगे? तो चलिए आज हम बनाना सीखते हैं टमाटर का ये टेस्टी अचार। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ sushma और आज मैं बनाने जा रही हूँ टमाटर का अचार। इसके लिए हमें लेना है एक किलो टमाटर और इसे अच्छे से धो के सुखा लेना है, जिससे इसे इसमें पानी ना रहे। तो ये मैंने इन्हें साफ़ कर लिया है और इस प्रकार से इन्हें गोल गोल काट लेना है। और इसके जो बीच वाला हिस्सा है, जहाँ से टमाटर लगे हुए होते हैं, उस डंठल वाले हिस्से को अलग कर देना है, इस प्रकार से काट के निकाल देना है। ये देखिए, मैंने बीच का हिस्सा ये निकाल के इसे अलग कर दिया। इसी प्रकार से सभी टमाटर को काट लेना है। तो ये देखिए, मैंने ये टमाटर को काट के रख लिया है। एक किलो टमाटर लिया है मैंने और ये लिए मैंने 100 ग्राम मिर्ची, इसे भी धोकर और सुखा लिया है जिससे इसमें पानी ना रहे। और इसी प्रकार से ये मैंने पाव भर अदरक लिया है, इसका ऊपर का छिलका निकाल के इसे धो के और इसे भी सुखा लिया है। और ये मैंने ली है लहसुन की दो गांठें और उसे छीलकर इस प्रकार से छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेना है। इसी प्रकार से मिर्ची को भी छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेना है। अदरक को भी इसी प्रकार से छोटे छोटे पीसेस में काट लेंगे और टमाटर को ये इस प्रकार से मैंने काट लिया है। तो ये ingradients हैं जो हमें अचार बनाने के लिए चाहिए हैं। तो चलिए अब बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमें कढ़ाई लेनी है और उसमें मैंने डाल दिया है ये 250 ml सरसों का तेल। इसे गर्म होने देंगे धीमी आंच पे और जब ये गर्म हो जाएगा तो इसमें टमाटर डालना शुरू कर देंगे। तो ये मैंने इसमें टमाटर डाल दे रही हूँ। ये मैंने सभी टमाटर को इस पर डाल दिया और थोड़ी देर के लिए इसे ढक के पकने दिया है। गैस की फ्लेम में मीडियम पे रखी हुई हूँ और बीच बीच में इस प्रकार से टमाटर को ऊपर नीचे करते रहना है। ये देखिए, जब टमाटर थोड़े से गलने जैसे हो जाएं, थोड़े पके जैसे लगने लगेंगे, इस प्रकार से हम इन्हें पकाएंगे। और ये देखिए, टमाटर अब जो है पके जैसे हो चुके हैं, आधे पक चुके हैं। तब उस टाइम पे हमें ये मिर्ची, अदरक, लहसुन, ये मैंने लहसुन मिला दी और अदरक को भी इसी टाइम पे मिला देना है जब टमाटर थोड़े से पक चुके हों। ये मैंने तीनों को मिला दिया। अब इन्हें अच्छे से मिक्स कर देंगे।
बहुत ही स्वादिष्ट अचार बनता है ये। आप एक बार इसे ज़रूर बना के देखिएगा। इस प्रकार से इन्हें पकाते रहना है। और ये देखिए, अब मैंने ये इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया है, करीबन डेढ़ चम्मच, वन एंड हाफ टीस्पून नमक इसमें ऐड कर दिया मैंने। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए, अब जो टमाटर हैं काफ़ी गल चुके हैं सभी। टमाटर के साथ मिर्ची, अदरक और लहसुन भी काफ़ी पक चुका है। ये देखिए, अभी हमें इसे और पकाना है। ये पूरी तरह से नहीं पका है अभी। मैं वीडियो बीच-बीच में स्किप करके आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए, काफ़ी पक चुका है और हमें इस इन्हें तब तक पकाना है जब तक ये तेल छोड़ दे। और ये देखिए, अब कढ़ाई में सभी तरफ तेल दिखने लगा है। इसका मतलब है कि अचार जो है पक चुका है, अब इसे और नहीं पकाना है। तब इस टाइम पे मैंने ये आधा कप vineager जो होता है अचार में डालने वाला, वो इसमें ऐड कर दिया है। सिरका मैंने इसमें आधा कप सिरका ऐड किया और ये मैंने इसमें दो चम्मच शक्कर डाल दिया है। शक्कर भी इसमें डालना बहुत ज़रूरी है, इससे बहुत ही स्वादिष्ट अचार बनता है। तो ये मैंने इसमें शक्कर डाल दी और अब इसे अच्छे से चला देंगे, इस प्रकार से मिक्स कर देंगे। और अब इसमें मैंने डाला ये हाफ टी स्पून हल्दी, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच भुना और पिसा हुआ जीरा और टू टीस्पून ये मैंने पीली वाली सरसों अचार में डालने वाली इसमें ऐड कर दी है। और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है अचार को। गैस की फ्लेम इस टाइम पे मैंने बिल्कुल सिम पे कर रखी है। और ये देखिए, अब इसे और पकाना नहीं है, बस मैंने गैस की फ्लेम बंद कर दी है। और ये देखिए, अचार बनके रेडी है। अब इसे ठंडा कर लेना है। पूरी तरह से ठंडा होने के बाद इसे किसी भी बर्नी में आप भर कर इसे रख सकते हैं। ये साल भर तक सुरक्षित रहता है। तो इस प्रकार से ये देखिए अचार बनके तैयार हो गया है। इसे आप बर्नी में पैक कर लीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए कि आपने ये अचार बनाया तो अचार कैसा बना और आपको टेस्ट में कैसा लगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।